नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं जन्म कुंडली अध्ययन करने के लिए। एक जन्म कुंडली लेकर आप सबके सम्मुख उपस्थित हुआ हूं। यह जन्म कुंडली है अनुराग वर्मा जी की। इनके पिता ने यह जन्म कुंडली अध्ययन हेतु दी है। वर्तमान समय में ये एमबीबीएस कर रहे हैं, बाल रोग विशेषज्ञ बनने की इच्छा रखते हैं। पिता की चाह, पिता की इच्छा, खुद का अपना प्राइवेट क्लिनिक चलाएंगे या सरकारी डॉक्टर बनेंगे, क्या करेंगे ये? बहुत सारे प्रश्न हैं जिनका जवाब हम इनकी जन्म कुंडली से तलाशेंगे। यदि आपकी भी रुचि जन्म कुंडली अध्ययन में है तो जन्म की तारीख नोट कर लीजिए। जन्म की तारीख है 7 मार्च 1997। जन्म समय और रात्रि में नौ बजकर के पचपन मिनट और जन्म का जो स्थान है वो लखनऊ है, उत्तर प्रदेश। शुक्रवार के दिन इन्होंने जन्म लिया फाल्गुन मास में, कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को धनिष्ठा नक्षत्र के चतुर्थ चरण में। राक्षसगण कुंभ राशि, ये वायु तत्व की राशि है और शनिदेव की ये मूल त्रिकोण राशि है। शनिदेव इस राशि के राशिश होते हैं। चलते हैं सीधे इनकी जन्म कुंडली की ओर। तुला लग्न की इनकी कुंडली बनती है। लग्नपति बनते हैं शुक्र, जाकर के पंचम भाव में बैठे हैं। तो तुला लग्न ये वायु तत्वीय लग्न है, यानी राशि जो है ये वायु तत्वीय राशि है। और इनकी जो चंद्र राशि है यानी कुंभ राशि, ये भी वायु तत्वीय राशि है। पूर्व में कार्यक्रमों में आपको मैंने बताया कि लग्न और राशि के स्वामी अगर मित्र हों आपस में तो जातक के जीवन काल में सफलता थोड़ी सहज हो जाती है। ऐसा नहीं है कि सफलता बैठे बिठाए किसी को मिल जाए, लेकिन हां सफल होना थोड़ा सहज हो जाता है। वहीं वायु तत्वीय लग्न और वायु तत्वीय राशि, यानी एक ही तत्व का लग्न और एक ही तत्व की राशि, यानी जो जातक का व्यक्तित्व है वही जातक की सोच, वही जातक की चाह, आगे बढ़ने की चाह। गण राक्षस निसंदेह थोड़े क्रोधी होते हैं इस गण के लोग, लेकिन परिस्थितियों के अनुकूल नहीं, परिस्थितियों को सदैव अपने अनुकूल बनाने में विश्वास रखते हैं। तुला लग्न शुक्र से प्रभावित, शुक्र की यह मूल त्रिकोण राशि, ऐसा जातक सामंजस्य बिठाने में, बैलेंस बनाने में महारथी होता है। ज्योतिष शास्त्र कहता है इस लग्न के लोग या तो नेता होते हैं या अभिनेता, और दोनों ही परिस्थितियों में देखें तो कहने का तात्पर्य यही है कि अभिनय बड़ा जबरदस्त करते हैं इस लग्न के लोग। अब जरूरी नहीं है कि ये डॉक्टर बन रहा कोई व्यक्ति नेता हो, तुला लग्न की बात मैं कर रहा हूं तो ये स्वभाव है। वो जो आप नेता और अभिनेता की बात कर रहा देखते हैं उनकी बात नहीं कर रहा, वो उनके अंदर स्वाभाविक होता है नेता बनने का गुण अथवा अभिनेता बनने, बनने का गुण, वो उनके अंदर बड़ा ही स्वाभाविक होता है। अपनी मुस्कान से अगर वो आपको अपनी ओर आकृष्ट कर ले तो समझ लीजिए कि ये कहीं ना कहीं तुला का प्रभाव है। अब लग्नपति का जाकर के ज्ञान में बैठ जाना इस बात की ओर इशारा है कि जातक अपने जीवन काल में अपने ज्ञान से ही सब कुछ हासिल करेगा, क्योंकि जातक का जो व्यक्तित्व है वो ज्ञान में बैठा हुआ है। और देखिए यहां ज्ञान में तीन और ग्रह बैठे हैं, चंद्रमा, शुक्र, बुध और सूर्य। नवम पति का जाकर के पंचम में बैठना, वैसे सामान्य परिस्थितियों में कहें तो त्रिकोण का मालिक जब केंद्र में बैठता है तो वो अत्यंत श्रेष्ठ होता है। जैसे शुक्र का केंद्र का स्वामी होकर के त्रिकोण में जाकर के बैठना, kendra trikona raja yoga अत्यंत श्रेष्ठ है। लेकिन त्रिकोण का स्वामी त्रिकोण में ही बैठे, त्रित्रिकोण में या त्रिकोण में बैठे तो यह बहुत श्रेष्ठ तो नहीं होता, पर फिर भी यहां पर शुक्र और बुध की युति है जो कि बढ़िया है, बुधादित्य योग है जो कि बढ़िया है। यहां पर निसंदेह ग्रह अस्त हुए हैं, लेकिन गौर करिए कि बुध 19 अंश पर हैं। आने वाले दिनों में मैं बुधादित्य योग के बारे में भी बताऊंगा, आज थोड़ी चर्चा यहां पर बता देता हूं क्योंकि उनके प्रश्न हैं। बस इतना ही कहना चाहता हूं कि बुध जब अस्त हो और 12 अंश से ऊपर हो तो वो अत्यंत प्रभावी हो जाते हैं। जैसे गजकेसरी योग के बारे में आपको राशिफल में आने वाले दिनों में मैं बता रहा हूं, वैसे बुधादित्य योग के बारे में भी बताऊंगा। तो बता दूं कि 19 अंश के ऊपर हैं, फलतः ये अत्यंत प्रभावी हैं। उच्च शिक्षा का मालिक जाकर के शिक्षा भाव में बैठे, कहना ही क्या, बहुत बढ़िया। यहां देखा जाए तो गुरु और शनि ने आपस में परिवर्तन कर लिया है और इस परिवर्तन के कारण ही देवगुरु बृहस्पति का नीचत्व भंग हो जाएगा। शनिदेव को षष्ठम का कारक माना गया है, षष्ठम में ये बैठे तो बढ़िया है, शत्रुहंता बन जाते हैं। ऐसे जातकों के शत्रु खूब होते हैं परंतु बिगाड़ कुछ नहीं पाते। यहां पर केतु का होना, शनि के साथ केतु शनिदेव के बल में वृद्धि करेंगे और जातक के नितांत खूब शत्रु होंगे, पर वो बिगाड़ नहीं कुछ पाएंगे क्योंकि जातक का अपना जो स्वभाव है वो भी बैलेंस करने वाला है। शत्रुओं पर भी भारी पड़ना यह कहीं ना कहीं जातक का स्वभाव जो है। कुम्भ राशि की अगर हम बात करें तो यह राशि भी बड़ा धीर, गंभीर और स्थिर है, प्रयत्नशील, शनिदेव की मूल त्रिकोण राशि, अपने आप में कमाल। तो भाग्य का जाकर के ज्ञान में बैठना इस बात की ओर इशारा की जातक अपने ज्ञान से सब कुछ पाएगा। गौर करिए कि व्यक्तित्व जाकर के ज्ञान में बैठा, भाग्य जाकर के ज्ञान में बैठा, और ज्ञानपति चले गए षष्ठम में। क्या मतलब हुआ? लग्न और भाग्य यानी जातक का व्यक्तित्व और भाग्य तो ज्ञान में गया, परंतु ज्ञान खुद चले गए कहां पर? षष्ठम में। अब ज्ञान को अगर आप लग्न बना लें तो अपने से धनभाव में शनिदेव गए, वाणी में गए। यानी जातक के विकास की अगर हम बात करें तो उसका जो व्यक्तित्व निखरने वाला है, खिलने वाला है, उसकी वाणी से। कैसे? अभी अभी आपने देखा कि लग्नेश और भाग्येश गए पंचम में और पंचम पति गए षष्ठम में। निसंदेह षष्ठम में गए तो संघर्ष रहेगा जीवन काल में। जातक जितना संघर्ष करेगा उतना निखरेगा, उतना ही खिलेगा। लेकिन अगर हम पंचम को लग्न बना दें तो लग्नपति चले गए द्वितीय अर्थात धन कुटुंब वाणी में। तो इस जातक का व्यक्तित्व इसकी वाणी में है, यानी कि यह डॉक्टर तो बन ही रहा है, परामर्श देने वाला बने। अब इनके पिता के प्रश्नों की ओर चलते हैं ताकि बाकी की सारी बातें वहीं पर हो जाए। पूछा है उन्होंने कि यह एमबीबीएस तृतीय वर्ष के छात्र हैं, इनके द्वारा पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री कोर्स कर लेने के बाद यह टीचिंग के क्षेत्र में जाएंगे या मरीजों का इलाज करेंगे। तो उसका जवाब अभी अभी दिया, वाणी में इनका विकास है, यानी कि अगर ये टीचिंग के क्षेत्र में जाएं तो ज्यादा बढ़िया। वैसे तो टीचिंग के कारक देवगुरु नीच राशि में है, परंतु परिवर्तन के कारण उनका नीचत्व भंग होगा और उनकी दृष्टि कर्म भाव पर होगी। वैसे ये जातक अगर मरीजों के इलाज के क्षेत्र में भी जाए तो उच्च कोटि का अभिनेता है, क्रोध में भी हो तो एक डॉक्टर को क्या शोभा देता है कि वो हंस के मरीज से बात करे, और ये उच्च कोटि का अभिनेता पहले ही बताया। तो ऐसा जातक रोगियों से भी ऐसा बात करे कि आधा रोग बात करने से ही दूर हो जाए। सो ये दोनों क्षेत्र इनके लिए बनते हैं, परंतु मुख्यतः टीचिंग का क्षेत्र। आगे पिता ने पूछा कि किस विषय में ये पोस्ट ग्रेजुएट हो। आगे इन्होंने लिखा कि रुचि बाल्य रोग विशेषज्ञ बनने में है। निसंदेह मुझे कोई दिक्कत नहीं दिखाई पड़ती कि विशेषज्ञ बन जाएं और ये प्रोफेसर हो जाएं उसी फील्ड में, तो दोनों ही काम होता रहता है, विशेषज्ञ भी हैं और प्रोफेसर भी हैं, टीचिंग विद्यार्थियों को पढ़ाते भी हैं। मेडिकल के क्षेत्र में यही तो होता है कि टीचर बन जाते हैं, पढ़ाते भी हैं और ट्रीटमेंट भी करते हैं। आगे पिता ने पूछा सरकारी नौकरी करेंगे या अपनी प्राइवेट प्रैक्टिस। मैं बता दूं आपको कि इनकी कुंडली में सूर्य 23 अंश पर हैं और शनिदेव षष्ठम भाव में, संभावना बहुत ज्यादा है कि ये नौकरी की तरफ जाएं, संभावना बहुत ज्यादा है। लेकिन आगे के प्रश्नों से यह बात क्लियर होगा कि इनको सरकारी नौकरी में जाना चाहिए या प्राइवेट प्रैक्टिस में। देखिए, टीचिंग का क्षेत्र इनकी कुंडली में अत्यंत श्रेष्ठ है, तो टीचिंग को अगर दृष्टिकोण में रखते हैं तब तो नौकरी करना होगा, चाहे वो सरकारी, सरकारी हो या प्राइवेट किसी संस्था में हो, प्राइवेट किसी हॉस्पिटल में हो या अर्ध सरकारी हॉस्पिटल में हो। तो सामान्य परिस्थितियों में अगर हम देखें तो वो क्षेत्र इनके लिए सर्वश्रेष्ठ है जहां टीचिंग है। लेकिन अगर हम बात कर लें कि प्राइवेट प्रैक्टिस उस पर आगे चर्चा होगी। आगे इनके पिता ने पूछा है, इनको पशु पक्षियों से बहुत प्रेम है, यह कोई एनजीओ खोलकर पशु पक्षियों की सेवा करना चाहते हैं, इसके बारे में भी जरूर बताएं। फिर वही बात कहूंगा कि सेवा शब्द आप जैसे ही लाएंगे तो मेरी एक ही बात आपके सम्मुख होगी कि सेवा के लिए एनजीओ की क्या आवश्यकता, सेवा तो कैसे भी किया जा सकता है। परंतु हां, जब हम कोई एक फॉर्म बना लेते हैं, एनजीओ, एनजीओ खोल लेते हैं, तो उसके मार्फत, उसके माध्यम से हम एक संगठन, एक समूह, कई सारे लोगों को जोड़ सकते हैं और ये काम बहुतायत बड़ी मात्रा में कर सकते हैं। इनकी कुंडली में ऐसा करने का योग है। और वैसे भी मैं बता दूं, लाभेश सूर्य लाभ भाव को देख रहे हैं, इसलिए इस प्रश्न को मैंने रोक दिया था कि अगर ये कहीं किसी संस्था में बंध जाएंगे तो बहुत बड़ा पैसा नहीं कमा पाएंगे। अगर ये किसी संस्था में बंध जाएं, ये प्रश्न मैंने छोड़ दिया था कि नौकरी करें सरकारी अथवा आगे इनको क्या करना है, तो ये खुद की प्रैक्टिस करें। पहले तो कुछ दिन इनको नौकरी जरूर करना होगा। मेरी राय यहां पर यह होगी कि ये पहले सरकारी नौकरी में चले जाएं, कुछ दिन नौकरी करने के बाद नौकरी को छोड़ दें और खुद की प्रैक्टिस प्रारंभ करें। गौर करिए, मैं बहुत अच्छे से बता रहा हूं, सिले सिलवार ढंग से जिंदगी को कैसे सहज बनाना है, चूंकि इनके लिए सब कुछ आसान है और सरलता से ये ले लेंगे। तो सबसे पहले इनको टीचिंग के फील्ड में जाना, गवर्नमेंट चले जाएं अति उत्तम, न जाएं तो अर्ध सरकारी इत्यादि हॉस्पिटलों में इनको मिल जाए। वहां पर कुछ दिन काम करने के बाद इनका तजुर्बा बढ़ जाएगा, उम्र बढ़ जाएगी, विवाह इत्यादि हो जाएगा, जीवन एक ढर्रे पर चलने लगेगा और तब ये निर्णय लेंगे और निर्णय लेकर अपने खुद का एक फॉर्म बनाएंगे, एक संस्था, एक क्लिनिक, जहां बाल रोग विशेषज्ञ हो और लोगों की ये मदद करना शुरू करें, यानी अपना काम शुरू करें। अब चूंकि पैसा बहुत आएगा, क्योंकि कई सारे ग्रहों की दृष्टि लाभ भाव पर पड़ रही है, तो धनागमन बहुत जबरदस्त होगा। अब धनागमन बहुत हो तो उस धनागमन का कहीं ना कहीं निवेश सही ढंग से होना चाहिए। तो उसके लिए आज के समय में सबसे ज्यादा बढ़िया क्या है, तो वो है एनजीओ या ट्रस्ट। तो वो ये कर लेंगे, उससे ये पशु पक्षी की, लोगों की, सबकी मदद भी करेंगे और अपने धन का सही निवेश भी सही जगह पर कर सकेंगे, तो वो इनके लिए बढ़िया हो जाएगा। आगे इनके पिता ने पूछा है, इनका दाम्पत्य जीवन और जीवन साथी कैसा होगा? क्या जीवन साथी ज्यादा तेज होगा? क्या जीवन साथी नौकरी पेशा होगा? क्या प्रेम विवाह होगा? एक साथ कई सारे प्रश्न। सप्तम भाव का स्वामी मंगल, तो मंगल का स्वभाव कैसा है? तो चिड़चिड़ा, उग्र। अब ये उग्रता और चिड़चिड़ापन क्यों? क्योंकि एनर्जी लेवल बहुत ज्यादा होता है। फलतः निसंदेह इनका जीवन साथी यानी कि इनकी पत्नी थोड़ी उग्र स्वभाव की, आप उन्हें तेज कह सकते हैं, तेज होंगी। आगे आपने जो पूछा है कैसा होगा दाम्पत्य जीवन, जन्म लग्न से यह मांगलिक है, चंद्र लग्न से देखा जाए तो भी ये मांगलिक हैं। सो मैं आपको बता दूं कि अगर आप कुंडली मिलाकर के विवाह करें तो वैवाहिक जीवन सुखद हो जाएगा। जन्म स्थान से दक्षिण पूर्व की ओर यानी साउथ ईस्ट में इनके विवाह की संभावना है, अर्थात प्रेम विवाह भी ये करते हैं तो आप लोगों की मर्जी से ही होने वाली है, सभी उसमें शामिल होंगे। और लड़की भी डॉक्टर हो, मंगल है सप्तम का स्वामी, इसकी प्रबल संभावना है। अब सप्तम पति चले गए बारहवें में, अपने से षष्ठम में, सो जीवन साथी के साथ मतभेद होना, जीवन साथी की सेहत में थोड़ी परेशानी होना या जीवन साथी से मतभेद होना, ऐसा हो सकता है। तो इसके लिए जरा सावधान होना होगा। और उसका एक ही निदान है कि इनकी शादी, इनका विवाह कुंडली मिलाकर के किया जाए तो दाम्पत्य जीवन बिल्कुल सुखद होगा। नौकरी पेशा आपने बताया, मैंने कहा वो डॉक्टर होगा, इसकी संभावना बहुत ज्यादा है। प्रेम विवाह भी हो तो घर परिवार की मर्जी से होगा, अर्थात इनका चाहे जो भी विवाह हो अरेंज मैरिज ही होने वाला है। अच्छा, आपने प्रश्न में एक सामान्य सा अब लिखा है शब्द, इनका शयन सुख कैसा होगा। शयन भाव कुंडली का बारहवां भाव है, उस भाव के स्वामी जाकर के पंचम में बैठे हैं, वहां पर मंगल राहु की युति। अब देखिए, एक बात आपको बताना चाहता हूं, जब तक आपके पास काम कम है तब तक आपको नींद तो आ जाती है, लेकिन जब काम की अधिकता हो जाए, काम बढ़ने लगे, प्रेशर हो, हेडेक हो, तो नींद कम होने लगता है। तो इसके लिए तो कोई चिंता की बात ही नहीं है। आपके पास जीवन में दो ही विकल्प हैं। एक, आप सरकारी नौकरी कर लीजिए, तान के टाइम पर जाइए, तान के टाइम पर आइए, जरूरत पड़े तो समय मिले तो कार्यस्थल पर थोड़ा आराम भी कर लीजिए, लेकिन याद रखिए कि आप आराम कर सकते हैं, आपके घर वालों को वो आराम कभी नहीं मिलेगा, उनकी वो चाहतें कभी नहीं पूरी होंगी जो कि वो चाहते हैं। एक दूसरा विकल्प है, और वो विकल्प है आप कोई ऐसा काम करिए, ऐसा व्यापार करिए, ऐसा कोई प्रोफेशन चुनिए जहां आपके अंडर 20, 25, 50, 100 लोग काम कर रहे हों। निसंदेह आपकी नींद उड़ जाएगी, लेकिन आपके घर वाले, आपके घर में काम कर रहे लोग, आपके नीचे काम कर रहे लोग बड़ी चैन की जिंदगी बिताएंगे। तो जरा सोचिए कि एक आपकी नींद खराब करके अगर 100 लोगों को चैन की नींद मिल जाए, इससे बढ़िया सौदा क्या हो सकता है। तो इस नींद से क्या लेना, बाकी के 100 लोगों की नींद जो मिलने वाली है, बढ़िया नौकरी करेंगे तो आप आनंद लेंगे, परिवार के लोग तरसेंगे कि काश मुझे वो मिलता। और आप व्यापार करेंगे तो परिवार के लोगों को जो चाहिए वो मिलता रहेगा, आप थोड़ा तरस जाएंगे, काश थोड़ा मुझे भी समय मिलता, मैं सो लेता। तो सोने की आवश्यकता नहीं, कर्म करने की आवश्यकता है, आगे बढ़ने की आवश्यकता है। आगे इनके पिता ने पूछा है, मंगल शनि दृष्टि संबंध योग क्या है? यही वो योग है जो जातक को इंजीनियर और डॉक्टर बनाता है, सर्जन बनाता है, विशेषज्ञ बनाता है, रिसर्चर बनाता है। अब यहां देखा जाए तो इनकी कुंडली में शनि मंगल का जो आमने सामने का संबंध है, इसी के चलते जातक वो डॉक्टर बनेगा। शनि केतु के संबंध के कारण रिसर्चर, खोजी प्रवृत्ति का बनेगा, खोज करने वाला होगा।
बहुत बढ़िया है। अब आपने आगे पूछा कि नीच के गुरु एवं शनि का स्थान परिवर्तन, निसंदेह इसके चलते देवगुरु बृहस्पति का नीचत्व भंग हो जाएगा। हालांकि मैं इनके जीवन काल के लिए एक बात जरूर कहूंगा, भूमि भवन वाहन जब भी आप अपने लिए खरीदें तो हो सके तो प्रयास करें अपने माता पिता पत्नी बच्चे के नाम पर लें तो ज्यादा अच्छा है। मैं ये नहीं कह रहा आप नहीं खरीद सकते, लेकिन चतुर्थ पति छठवें आठवें बारहवें में हो तो जब भी आप इस तरह की चीजें खरीदते हैं आपको दिक्कत आने लगती है, आपको परेशानी होने लगती है, उसमें बाधा और विघ्न उत्पन्न होने लगता है। तो माता पिता भाई बहन जो आपके अपने हो उनके नाम पर ले लीजिए, क्या दिक्कत है, तो उसमें और कहीं कोई समस्या नहीं। आगे इनके पिता ने पूछा है पंचम भाव में चार ग्रह, आमतौर पर यह प्रव्रज्या योग है, लेकिन यह प्रव्रज्या योग ज्ञान में लगा है सो कोई दिक्कत नहीं। ऐसा व्यक्ति जरा सोचिए कि जो अपने जीवन काल में एक बड़ा ही सफलतम डॉक्टर होगा, बड़ा ही सफलतम धन अर्जित करेगा, अब जीवन के आखिर काल में अगर वो थक जाए, 50 60 65 70 जाते जाते वो थक जाए और कहीं ना कहीं आत्मस्थ होने लगे, संन्यस्त होने लगे, अपने भीतर जाने लगे, तो इससे बेहतर क्या होगा? जातक के ज्ञान चक्षु का खुल जाना, जातक को आत्मज्ञान होने लगे, इससे बेहतर क्या हो सकता है? अष्टम पति का जाकर के पंचम भाव में बैठना पूर्वाभास भी कराता है और जातक का आत्मज्ञान भी जागृत करा देता है। फलतः यह प्रव्रज्या योग जातक को जीवन काल में एक समय के बाद आत्मकेंद्रस्थ करने में मददगार साबित होगा। तो ये बहुत बढ़िया है कि जीवन में खूब धन कमाया और जीवन के उत्तरार्ध में जाकर के धर्म कर्म से जुड़े और धर्म पर रिसर्च करना शुरू किया, ये बहुत बढ़िया है। आगे इनके पिता ने पूछा कालसर्प योग का क्या उपाय है? जरूर उपाय बता दूं, परंतु कालसर्प योग होना चाहिए, इनकी कुंडली में कालसर्प योग नहीं है। निसंदेह मंगल राहु की युति से या अंगारक योग और शनि केतु की युति से श्रापित योग की स्थिति बनती है। उसके लिए मैं जरूर शिव जी की आराधना आपको करने के लिए कहूंगा, परंतु कोई काल सर्प योग नहीं बनता। आगे आपने पूछा इनकी आय एवं धन संचयन की स्थिति क्या होगी, क्या इनका धन वाद विवाद में खर्च होगा, गाड़ी मकान समाज में मान सम्मान ख्याति की स्थिति क्या होगी? देखिए, जहां तक मैं अभी बता चुका हूं कि गाड़ी मकान सब होने वाला है। जब पैसा इतनी बड़ी मात्रा में आएगा, जब एनजीओ इत्यादि तक ये करेंगे या ट्रस्ट बनाएंगे, तो सीधी सी बात है बड़ा धन होने वाला है। मैंने कहा औरों के, अब सवाल एक उठता है कि जब आपके पास सामान्य हो, धन थोड़ा हो, तो आप औरों के नाम पर लेते हैं, जब बहुत ज्यादा हो तो अपने आप को भी उसमें शामिल तो करना ही पड़ेगा। अब इनकी कुंडली को अगर देखा जाए तो निसंदेह द्वितीय भाव का स्वामी बारहवें में चला गया है, तो यह थोड़ी परेशानी का कारण तो बनेगा। निसंदेह बेवजह दिखावे में, कोर्ट कचहरी इत्यादि में व्यय होता है। और राहु बारहवें भाव में बैठे हैं, बस विवाह इनका ठीक हो जाए, नहीं तो एक बड़ा अमाउंट वहां बर्बाद हो सकता है। तो विवाह आप लोगों को संभाल लेना है, कुंडली मिलाकर के ही इनका विवाह करना है। वो समस्या अगर हल हो गई तो बाकी सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो ये जो आपने पूछा है कि आय की स्थिति, तो बहुत बढ़िया है आय की स्थिति, परंतु धन व्यय भी उसी तरह का होने वाला है, यानी आय राम और गए राम, आया और गया, यही होगा, पर फर्क नहीं पड़ता। मैं सदैव एक बात कहा करता हूं, अगर धनागमन हो रहा है और धन संचयन नहीं हो रहा तो कोई चिंता नहीं, धनागमन ही मूल है, संचयन नहीं। तो आप इसकी चिंता बिल्कुल ना करें। बस इतना ख्याल रखा जाए कि रोग में और कोर्ट कचहरी में, खुद डॉक्टर हैं पर रोग में पैसा और कोर्ट कचहरी में पैसा इनका न जाए, संभावना इसी बात की है। समाज में मान सम्मान तो होना ही है, जब धन पर्याप्त होगा, आसपास लोग काम करेंगे, साथ काम करेंगे, तो मान सम्मान का तो पूछना ही नहीं। अब जातक का व्यक्तित्व ही ज्ञान में बैठा है तो ज्ञान से तो सम्मान ही मिलता है, तो ये संशय ही नहीं है। इनका कार्यस्थल लखनऊ होगा या किसी और जगह, विदेश यात्रा, विदेश में कार्य का योग है। बिल्कुल ये प्रश्न ऐसा था जिसके लिए मैंने और ऊपर वाले पॉइंट को छोड़ दिया था। मैं बता दूं कि अगर किसी नौकरी में ये बंध जाएंगे तो विदेश जाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। स्वदेशपति षष्ठम में, विदेशपति पंचम में और परमानेंट विदेशपति पंचम में इनको इनके ज्ञान के द्वारा अनवरत विदेश आना जाना इनका लगा रहेगा। अब सरकारी नौकरी में भी अगर ऐसा होता हो, मुझे जानकारी नहीं है, होता जरूर होगा, जो बड़े-बड़े डॉक्टर हैं वो अवश्य जाते हैं लेक्चर, लेक्चर इत्यादि देने के लिए, तो इनका विदेश आना जाना लगा रहेगा। अगर वो अगर सामान्य देखा जाए तो खुद का अपना प्रैक्टिस करते हैं तो उस अवस्था में भी इनका विदेश आना जाना लगातार लगा रहेगा, लगातार। तो आपने जो प्रश्न पूछा है कि विदेश आना जाना, कार्यस्थल की अगर मैं बात करूं तो स्वदेशपति षष्ठम में है। मैं जन्म स्थान से दूर जाने की ही सलाह दूंगा। अनुराग इनका नाम है, mesh rashi, और लखनऊ की भी राशि मेष होती है। वैसे ही जैसे मुकेश और मुंबई दोनों की एक राशि चल गए तो लखनऊ मुंबई पर राज करेंगे और लखनऊ पर राज करेंगे, नहीं तो कौन आया कौन गया कौन पूछता है। सो मैं सलाह दूंगा कि श, एस, एस फॉर स, स अक्षर कुंभ राशि से संबंधित जो जगह और स्थान हो वहां पर इनको भेजा जाए, वहां पर इनका काम हो। अगर नौकरी करते हैं तब तो बात ही नहीं, लेकिन खुद का प्राइवेट क्लिनिक करते हैं या खुद की संस्था हॉस्पिटल इत्यादि खोलते हैं तो इनको स अक्षर से रिलेटेड स्थान, स अक्षर से रिलेटेड अपने क्लिनिक का नाम देना होगा। उससे बहुत बड़ा धन अर्जित करेंगे, उससे बहुत बड़ा धन ये पाएंगे। इन्होंने आगे इनके पिता ने लिखा कि मैंने इन्हें मोती और माणिक्य धारण करवाया है, इसे कब तक पहने और नीलम और हीरा पहनने के लाभ के बारे में अवश्य बताएं। श्रीमान आपका ये प्रश्न बड़ा अजीबोगरीब है, पहनाया आपने है, पूछ मुझसे रहे हैं, मैं कैसे बताऊं, क्योंकि इस लग्न में मेरे हिसाब से तो कभी मोती और माणिक्य मैं पहनाने से रहा।
वर्तमान में इनको गुरु की महादशा चल रही है और शनि का अंतर षडबल में देखा जाए तो निसंदेह मंगल और चंद्रमा इनके बहुत बली हैं, लेकिन तुला लग्न की कुंडली और कुंभ राशि बनती है, चंद्र कुंडली भी सेम ही है। फलतः मुझे इस कुंडली में अगर किसी ग्रह को बली करना है तो वो शनि को, वो शुक्र को, वो बुध को मैं बली करना चाहूंगा। तो मेरे हिसाब से ये जो आपने माणिक्य और मोती पहनाया है, किसके कहने पर, क्या सोचकर, ये तो आप जाने, कब तक पहनना है ये आप जाने, क्योंकि मैं तो पहनने के लिए ही नहीं कहूंगा तो कब तक का तो सवाल ही नहीं उठता। नीलम और हीरा की बात करूं तो हीरा के लिए मैं सदैव कहा करता हूं विवाह के बाद, और नीलम की बात करूं षष्ठम में बैठे हैं शनिदेव, षष्ठम से कोई दिक्कत इनको नहीं होती, कारक हैं। हां, निसंदेह जातक को पैर, कमर से नीचे के अंगों में ये दर्द इत्यादि की शिकायत देंगे, नसों से जोड़ों से संबंधित शिकायत बहुत कम उम्र से ला देंगे। परंतु अगर नीलम धारण कराने की सोच रहे हो, पन्ना धारण कराने की सोच रहे हो, विचार कर सकते हैं। पन्ना धारण कराने से भी व्ययाधिक्य आ जाएगा जीवन काल में, लेकिन व्यय से तो वैसे भी कोई चिंता नहीं, क्योंकि ऑलरेडी इनकी कुंडली में व्ययाधिक्य की स्थिति आने वाली ही है। अब बारी आती है हीरा की, तो हीरा हीरा विवाह के उपरांत आप इनको पहना सकते हैं बिल्कुल जीवन भर, नीलम भी पहना सकते हैं जीवन भर, कोई दिक्कत नहीं। परंतु यह देख लेना होगा कि नीलम पहनाने से कहीं इनको पेट में तकलीफ और बहुत ज्यादा इनकी शत्रुता तो नहीं हो रही है। अगर लोगों से इनकी शत्रुता होने लगे, इनको क्रोध बहुत ज्यादा आने लगे, तब नीलम मैं वर्जित कर दूंगा, नहीं पहनाऊंगा, भले वो कारक हो तो क्या हुआ, मैं पक्ष में नहीं हूं। जैसे सूर्य नौमांस में स्वराशि के उच्च, नौमांस में उच्च राशि के होकर के बैठे हैं, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि इनको माणिक्य पहनाया जाए। तो माणिक्य और मोती के तो मैं पक्ष में नहीं हूं। नीलम, पन्ना और हीरा, इनमें से इन रत्नों से संबंधित शिकायतें अवश्य जान लीजिए कि पन्ना पहनने से व्ययाधिक्य होगा, नीलम पहनने से पेट में थोड़ी परेशानी, नसों जोड़ों में दर्द की शिकायत हो सकती है। अगर ये तकलीफ आए तो ये रत्न धारण न कराया जाए। हीरा पहनने की अगर बात की जाए तो लग्नेश को अष्टमेश का दोष नहीं लगेगा, हीरा आप पहना सकते हैं, लेकिन विवाह परांत, विवाह से पहले न पहनाना ही ठीक होगा, क्योंकि वो अंदर बदलाव करना शुरू कर देता है और फिर इस अवस्था में जातक के भटकने की संभावना ज्यादा हो जाती है। सो मैं मना कर देता हूं, आगे जरूर आप करिएगा। अब आपने आगे लिखा कि dampaty sukh, समाज में मान सम्मान इत्यादि के लिए कोई रत्न और उपाय। रत्न तो आप ऑलरेडी जानते हैं, माणिक्य और मोती मना कर चुका हूं। ये जो तीन रत्न है इनकी कमियों के बारे में आपको बता चुका हूं, कौन सा रत्न कब धारण करना है, कैसे धारण करना है। मोती, नीलम और पन्ना दोनों को आप ट्राई कर सकते हैं। अगर इससे कोई नुकसान हो तभी उतार दें, वैसे मुझे लगता है सामान्य कोई नुकसान नहीं होगा। विवाह के उपरांत आप हीरा भी पहना सकते हैं। वैसे जातक डॉक्टर बनने जा रहा है, इतना सारा रत्न धारण करेगा तो डॉक्टरी कब करेगा? मुझे लगता है इनको कर्मठ बनाइए, कर्म पर भरोसा के दिलवाइए, सूर्य की आराधना करवाइए। सूर्य की आराधना करेंगे तो आत्मविश्वास इनके अंदर जागृत होगा, आत्मविश्वास जागृत होगा तो इनका ज्ञान, इनका, इनकी बुद्धि सब कुछ जागृत हो जाएगी, लाभ के नए रास्ते बनेंगे तो वो इनको फायदा मिल जाएगा। दूसरा, गणेश जी की आराधना इनसे कराइए, संकट नाशन गणेश स्तोत्र का पाठ इनसे नित्य करवाइए, बहुत फायदा मिलेगा। शनि केतु की युति, मंगल राहु की युति, अंगारक और श्रापित योग, बस एक उपाय, भोलेनाथ के मंदिर में क्रमशः सोमवार और मंगलवार के दिन जाएं और भोलेनाथ का अभिषेक करें सामान्य जल से। बल्कि मैं तो कहूंगा श्रापित और अंगारक को शांत करने के लिए अच्छे समय पर यह कुंडली आ गई है। सावन महीना कल से प्रारंभ हो रहा है, अगर ये घर पे हैं तो भोलेनाथ की आराधना शुरू कर दें। भोलेनाथ के ऊपर एक माह जाकर के केवल जलाभिषेक कर दें, उनका श्रापित और अंगारक दोनों शांत हो जाएगा। तो दूसरा कोई उपाय करने की आवश्यकता नहीं, बस ये कर लें, काम बन जाएगा। साथ ही साथ मां भगवती जगदम्बा की ये आराधना करें, उनको अपनी इष्ट देवता मान लें, हनुमान जी को अपने अपना इष्ट देव मान लें। तो दुर्गा जी इनकी इष्ट देवता हैं और साथ ही साथ हनुमान जी, उनकी भी आराधना करें। जीवन काल में सब कुछ इनको प्राप्त हो जाएगा। वर्तमान समय में साढ़े साती चल रही है और उस साढ़े साती से बचने का एकमात्र उपाय हनुमान जी की जितनी अधिक से अधिक हो सके आराधना करिए, हनुमान चालीसा का पाठ, फायदा मिलेगा। दुर्गा जी की आराधना करिए, लाभ अवश्य मिलेगा। बस इतना ही उपाय कर लीजिए, काम बन जाएगा। तो प्रिय दर्शकों, ये थी जन्म कुंडली अनुराग वर्मा जी की। आप इस जन्म कुंडली के बारे में कोई ऐसा तथ्य जो मुझसे छूट गया हो, कुछ कहना चाहते हैं तो स्वागत है आपका, कमेंट में अवश्य कहिए। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।